नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विशाल परिहार है, मैं पढ़ाता हूं इंग्लिश। सारे नए बच्चे जो इस वीडियो को देख रहे हैं बहुत ध्यान से गौर से देखना। IBPS का क्लर्क का प्री का exam हो गया है आप लोगों का सैटरडे संडे, उन बच्चों का exam बचा हुआ है जिनका exam अभी 31 अगस्त को है, लेकिन उसके बाद फिर उनका भी मेंस है। सबसे पहला सवाल कि मेरा मेंस होगा तो तब होगा जब प्री क्वालिफाई हो जाएगा, तो मेरा अटेम्प्ट है 70 के आसपास, मेरा क्वालिफाई होगा कि नहीं, मेरा अटेम्प्ट है 52 क्वालिफाई होगा कि नहीं। मैं आपको एक बात बता दूं, क्वालिफाई हो या ना हो ये अब आपके हाथ में नहीं बचा हुआ है, ये तो आप जो दे आए वो दे आए, लेकिन अभी जो आपके हाथ में वो है प्रिपरेशन करना। अगर आपने सही समय पर प्रिपरेशन कर ली तो दोस्तों अगर क्वालिफाई हुआ तो बेनिफिट मिलेगा सीधा और आप ना मेंस क्वालिफाई कर पाओगे एक बार में। एक IBPS clerk का फायदा ये है ना, प्री हुआ मेंस हुआ सीधा सिलेक्शन, और कुछ करना ही नहीं है, है ना, और कुछ करना नहीं है। पीओ में तो इंटरव्यू भी है, डिस्क्रिप्टिव भी है, इसमें ऐसा सारे वो नाटक नहीं है। अच्छा जी, इसके अलावा आप में से वो बच्चे जिनको लगता है सर हमारा नहीं क्वालिफाई हुआ, फिर कोई बात नहीं, नहीं क्वालिफाई हुआ फिर भी आप पहले से बेहतर हो जाओगे। मेंस में ऐसा नहीं होता कुछ कि मेंस में प्री में हमने ये पढ़ा बिल्कुल एकदम ब्लैक और मेंस में हमने ये पढ़ा बिल्कुल एकदम व्हाइट, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। मेंस में वो सारा कंटेंट तो आता ही आता है जो प्री में आता है, मेंस में कुछ एडिशनल भी आता है, हमें उन एडिशनल को भी पढ़ना होता है। तो आज मैं आपको वो स्ट्रेटेजी बताता हूं। देखो थंबनेल में मैंने क्या लिखा, 46 डेज का Study Plan. 46 डेज को एक एक दिन बताऊंगा और एक एक दिन को काउंट करना है, एक सेकंड भी वेस्ट नहीं होने देना है। अब बताता हूं एक एक दिन के हिसाब से। Exam डेट है दोस्तों 13 अक्टूबर, आप सब लोग जानते हैं exam डेट क्या है, 13 अक्टूबर है। और आज हम बैठे हुए हैं दोस्तों अभी 28 अगस्त वाले दिन, 28 अगस्त वाले दिन है, दिन काउंट कर लोगे, टोटल मिलाकर 46 डेज बचे हुए हैं। इन 46 दिनों को बढ़िया से इस्तेमाल करना है। Study Plan बता रहा हूं, इंग्लिश को कैसे टैकल करेंगे बड़े ध्यान से सुनना। वीक हो अगर आप इंग्लिश में, बहुत ध्यान से सुनना। कुछ चीजों को आपके कॉन्सेप्ट मजबूत करने, कुछ चीजों के कॉन्सेप्ट आपने प्री में पढ़े हुए तो उनकी प्रैक्टिस करनी है, बस ये दो काम करने हैं। आप सब लोगों ने प्रीलिम्स के exam से पहले अगर मॉक पेपर लगाए थे, प्रीवियस ईयर पेपर लगाए थे, तो आप जानते होंगे उनका कितनी बड़ी वैल्यू थी। उनकी वजह से ही आप दोस्तों अपने प्री के exam में बढ़िया परफॉर्म करके आए। जितने भी बच्चों के लगता था इंग्लिश यार थोड़ी वीक है, थोड़ी वीक है, लेकिन अगर आप रेगुलरली मेरी इन बातों को फॉलो करते रहे हो, किसी भी टीचर की बातों को फॉलो किया आपने, रेगुलर प्रैक्टिस करी और मॉक पेपर लगाया, तो मुझे पता है 25 के आसपास स्कोर करके आए होंगे, 30 में से 25 के आसपास स्कोर करके आए होंगे। और यही चीज आपको कॉन्फिडेंस देगा अब आगे की प्रिपरेशन को कंटिन्यू करने में। बड़े ध्यान से अब हम आगे बढ़ेंगे। कंटिन्यू करना है, एक सिंपल से काम करना है जो मैंने बताया, डेली एक मॉक पेपर सॉल्व करना है, डेली का काम है, एक मॉक पेपर सॉल्व करना है इंग्लिश का और उसको एनालिसिस करना है। अब 46 दिन में क्या सर हम 46 मॉक पेपर कर पाएंगे? 46 दिन में 46 नहीं हो गए, लेकिन 46 दिन में 40 मॉक पेपर तो कर जाओगे भाई।
46 दिन में 40 मॉक पेपर तो कर जाओगे, चाहे कुछ भी हो जाए, दिन हो रात हो सुबह हो शाम हो, बुखार आ जाए जुकाम हो जाए कुछ भी हो जाए, हड्डियां टूट जाए चाहे कुछ भी हो जाए, हर दिन एक मॉक पेपर लगाना है तो लगाना है। मॉक पेपर लगाया है उसकी प्रैक्टिस करनी है तो करनी है। ये दिमाग में रख लोगे, करना है तो करना है, तो आप दोस्तों मॉक पेपर कर पाओगे और उसका एनालिसिस करोगे। मैं गारंटी दे रहा हूं सिलेक्शन हो जाएगा आपका। जो बच्चा कहता है मैं बहुत ज्यादा होशियार हूं, मैं तो आराम से निकाल लूंगा, आप उसको पीछे कर दो, कर दोगे। ये, ये कंपटीशन है। यहां पर अगर आपने बहुत दिनों तक लगातार एक शेड्यूल को फॉलो किया, कंसिस्टेंसी दिखाई, मैं आपको बता रहा हूं आपको कोई हरा नहीं सकता। तो अगर आपको लगता है ना कि आप वीक हो, अरे बस कंसिस्टेंसी दिखानी, 46 दिन में लगातार पेपर को करना है। मैं चार दिन पांच की चार पांच दिन निकाल दे रहा हूं, क्योंकि उन 4 से 5 दिनों में चाहे कितना भी कुछ भी कर लो, कुछ ना कुछ होकर आपका टाइम निकल सकता है, कोई बात नहीं। लेकिन जितना समय बचा है उस उतने बचे हुए समय को मैक्सिमम ताकत लगानी है। मैं मान के चलता हूं 40 पेपर आप कर लोगे। क्या संडे है, क्या सैटरडे है, क्या रक्षाबंधन है, निकल गया रक्षाबंधन, क्या त्योहार और आ रही आ रही हैं, किसके यहाँ शादी है, किसके यहाँ बर्थडे है, सब भूल जाना। सिर्फ एक ही चीज याद रखनी है कि 46 दिन बाद मेरा है पेपर और ये पेपर मेरी जिंदगी बदल देगा। इस पेपर में मैंने ताकत लगा दी तो मेरी जिंदगी बदल जाएगी। पूरी ताकत लगानी है IBPS Clerk के Exam में। इंग्लिश मुझको वीक लगती है, इंग्लिश को इतना स्ट्रॉन्ग कर लूंगा, दिन रात एक कर दूंगा, सारे मॉक पेपर पढ़ूंगा, मॉक पेपर करके उसमें एनालिसिस करूंगा, जो मुझे लगता है वीक सेक्शन है, Vishal Sir से पढ़ रहा हूं तो Vishal Sir से पूछूंगा, उसको सॉल्व करूंगा, उसकी प्रैक्टिस करूंगा, काम बन जाएगा। ये तो मैंने एक तरीका बताया है मॉक पेपर को सॉल्व करने का, ये आप करेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। सर इतने मॉक पेपर कहां से मिलेंगे? अरे इंटरनेट पे गूगल पे लिखो IBPS Clerk मॉक पेपर, आपको इतनी वेबसाइट मिल जाएंगी, टीचर, टीचिंग एजुकेशन की वेबसाइट, आपने बस वहीं से उसकी सब्सक्रिप्शन लेने हैं, जिसका खरीदना है खरीद लो, सारे मॉक पेपर ले लो बस। अच्छा जी, मॉक पेपर के लिए क्या है, इस मॉक पेपर को लगाओगे उससे पहले मैं बता दूं कुछ जो मुझसे आप पढ़ोगे। पहला आप लोगों के लिए यूट्यूब पर ही पढ़ा रहा हूं, यूट्यूब पर एक प्रैक्टिस क्लास में चलाऊंगा जिसमें से मैं कोशिश करूंगा हर मंडे एक मैराथन कर दूं, हर मंडे एक मैराथन। एक मैराथन शुरुआत करूंगा मैं 2 सितंबर को शाम को 5 बजे। बहुत ध्यान से सुनो, ये मेंस इंग्लिश की महा मैराथन 2 सितंबर को शाम को 5 बजे 5 घंटे की मैराथन करूंगा। और ये 5 घंटे की मैराथन में मैं आपको बताऊंगा वो एडिशनल टॉपिक जो सिर्फ और सिर्फ मेंस में आते हैं, जैसे कि सेंटेंस कनेक्टर, जैसे कि सेंटेंस स्टार्टर, जैसे कि पैराग्राफ कंप्लीशन, जैसे कि इन्फरेंस बेस्ड क्वेश्चंस, ये आपके सिर्फ और सिर्फ मेंस में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा मैथ्स के डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन, जो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आते हैं सब देखने को मिलते हैं। ये सारे मैं कराऊंगा टॉपिक, इन टॉपिक के कॉन्सेप्ट बताऊंगा, कैसे इन्हें सॉल्व किया जाए, कम टाइम में कैसे सॉल्व किया जाए, इसके नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराऊंगा। बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस के सोर्स भी दूंगा कि इन पीडीएफ को ले लो और डाउनलोड करके प्रैक्टिस करना। ये मैं बताऊंगा, ये आप करना सभी लोगों के लिए मैंडेटरी है।
दो सितंबर को शाम को पांच बजे से लेकर रात के दस बजे तक पढ़ेंगे और शाम के पांच बजे से लेकर रात के दस बजे तक अब चाहे कुछ भी हो जाए, एक जगह बैठ जाना, मोबाइल फोन को चार्जिंग पॉइंट पे लगा देना, बस पढ़ते चले जाना, पढ़ते चले जाना, जो भी कॉन्सेप्ट बताऊंगा सीख लो। आप किसी पेड क्लास में पढ़ते हो या नहीं पढ़ते हो, आपने कहीं उससे पहले पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, ये पढ़ लेना, सारे कॉन्सेप्ट सीख जाओगे। और मैं बता रहा हूं, एक बार कॉन्सेप्ट सीख गए तो फिर तो दोस्तों प्रैक्टिस आपके हाथ में, आपको पता चल गया अच्छा प्रैक्टिस करनी है। प्री के कॉन्सेप्ट पहले ही सीख चुका हूं, मेन के कॉन्सेप्ट सीख लिए, अब बची है प्रैक्टिस, अब बची है प्रैक्टिस। अब सुनो मेरी बात, प्रैक्टिस करनी है तो मैं अगर मेरे साथ प्रैक्टिस करना चाहते हो तो दोस्तों Unacademy पर थोड़े से पैसे खर्च करके आने पड़ेंगे, थोड़े से पैसे खर्च करके आने पड़ेंगे Unacademy की पेड क्लास में आना, जो कि मैं पढ़ा रहा हूं। तो थोड़े से पैसे खर्च करोगे, वो पैसे खर्च करोगे, वो आपका इन्वेस्टमेंट है। ये आगे आने वाले छियालीस दिन का इन्वेस्टमेंट है। ये छियालीस दिन पूरी ताकत लगानी है, एक भी मौका ऐसा नहीं रहना चाहिए कि यार काश मैं ये कर लेता, काश मैं थोड़ा यहां पढ़ लेता, काश मैं थोड़ा ये कर लेता, ये दिमाग में नहीं आना चाहिए। अब सुनो मेरी बात, Unacademy की पेड क्लास में दो सितंबर वाले दिन ही, दो सितंबर वाले दिन ही दोपहर के दो बजे क्लास डेली होगी, डेली एक घंटा, वन आवर। इस डेली एक घंटे को हम लगातार चलाते जाएंगे। जिस दिन का exam है तेरह अक्टूबर, बारह अक्टूबर तक आपकी दोस्तों एक क्लास होगी लगातार कंटिन्यूअसली। आप इस क्लास को पढ़ रहे होंगे। इस क्लास में मैंने बीच-बीच में आपके वो टॉपिक लगाए हैं जिन टॉपिक में अलग टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, और हर दिन बाकी लगाया है आपके लिए एक्सपेक्टेड पेपर। तो हर एक दिन हम उस एक्सपेक्टेड पेपर को पढ़ रहे होंगे, उस एक्सपेक्टेड पेपर में किस तरीके के क्वेश्चन बनेंगे, हर दिन पेपर करेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे, पेपर करेंगे, एनालिसिस करेंगे। अरे कब तक ऐसा कोई डाउट है जो आपका छूट जाएगा? डाउट आए मुझसे पूछो, फिर डाउट आए मुझसे पूछो। हर दिन मैं एक स्ट्रेटेजी बताता हूं उसमें कि आप आओ, आपने पेपर किया, जो भी आपके डाउट लगे एक दिन पहले, जो भी आपको डाउट लगे, क्लास में डाउट सेक्शन होता है, आपने फोटो खींची सीधा अपलोड कर दिया, फोटो खींची अपलोड कर दिया, मेरे पास साइड में सारे डाउट आपके आते जाते हैं, इकट्ठा होते जाएंगे। जितने डाउट हो गए दस पंद्रह बीस पचास, जितने डाउट है आपके सारे डाल दिए, डाल दिए। एक्सपेक्टेड पेपर किया, पेपर खत्म हुआ, पेपर खत्म होते ही सारे डाउट वन बाय वन, सारे डाउट, सारे डाउट लूंगा, सारे डाउट को क्लियर करूंगा। ये मैं अभी भी करता हूं कंटिन्यूअसली। अभी आपका क्लर्क का प्री हुआ था तो मैंने मॉक ड्रिल कराई थी थर्टी, हर दिन एक मॉक पेपर कराता था, जो डाउट थे सारे डाउट सॉल्व करवाता था, ऐसे करके वही सेम पैटर्न अपनाएंगे हम यहां पर, लेकिन इसके लिए पेड क्लास में आना पड़ेगा, इसके लिए पेड क्लास में आना पड़ेगा, ये पेड क्लास में आना पड़ेगा। लेकिन ये छियालीस दिन की स्ट्रेटेजी ऐसी रखना कि यार पूरी ताकत लगा देनी है। दिमाग में दिल में ये नहीं होना चाहिए कि यार काश मैं ये पढ़ लेता, काश मैं ये क्लास ले लेता, काश मैं ये, ये डाउट रह गया ये पूछ लेता, काश ऐसा हो जाता। हम बहुत छोटे-छोटे चीजों में फंसे रह जाते हैं और शायद हम अपने पैसे का और अपने समय का सही इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाते। वो इन्वेस्टमेंट करना। And this is not only for English, ये हर एक क्लास के लिए। इंग्लिश के लिए तो मैं पढ़ा रहा हूं, मैथ के लिए अरुण सर पढ़ा रहे हैं, reasoning के लिए पुनीत सर पढ़ा रहे हैं, जीए के लिए अभिजीत सर पढ़ा रहे हैं। ऐसे करके आपको पढ़ना है। इंग्लिश मैंने आपको बताया कैसे करके पढ़ना है।
सिर्फ मॉक पेपर है जो कि आपका सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। लेकिन इसके बाद एक बात बताता हूँ यार, ये आप में से कई सारे बच्चे पूछते हैं सर क्या रीडिंग छोड़ते हैं, रीडिंग एबिलिटी जो न्यूज़पेपर की रीडिंग करते हैं। नहीं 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 बाबू, ये बिल्कुल नहीं छोड़ना है। रीडिंग तो करनी ही करनी है, जब समय मिलता है तब करनी है। रीडिंग से ही तो इंप्रूव करोगे, रीडिंग रीडिंग नहीं होगी तो इंप्रूव कैसे होगा। मेरे साथ पढ़ो, मेरे साथ आ जाया करो, आधे घंटे देख लिया करो जब रीडिंग करानी है। मैंने वीडियो करा दिया ट्यूटोरियल रिकॉर्डेड देखो जब समय टू एक्स पे देख लो, लेकिन रीडिंग करनी है, रीडिंग करनी है। अब बता देता हूं, ये रहा मेंस का बैच, ये है बैच की सबकी टाइमिंग, देख लो आप लोग, देख लो आप लोग सबकी टाइमिंग है, दो सितंबर से शुरू कर रहे हैं। और अगर आप इसमें परचेस करना चाहते हो उसको, तो इसका एक ऑफर भी है, ऑफर है, इस कोड का इस्तेमाल करना एबीपी, एबीपी कोड को लगाओगे तो 50% ऑफ मिल रहा है आपको। टू सेवन डबल नाइन में बारह महीने का सब्सक्रिप्शन है। आपको लगता है छह महीने का सब्सक्रिप्शन मेरे काम का हो जाएगा तो छह महीने का ले लेना, ये बारह महीने का प्राइस है, लेकिन सभी पे पचास परसेंट ऑफ है फ्लैट। बारह महीने के सब्सक्रिप्शन पे तीन महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे, छह महीने के सब्सक्रिप्शन पे एक महीना एक्स्ट्रा मिलेगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग देखना, ये जो इन्वेस्टमेंट है इसका फायदा उठाओ। और हालांकि जब आप सब्सक्रिप्शन लेने आओगे तो अकेला ये बैच नहीं मिलता आपके लिए, तो जो नए बच्चे हैं अपकमिंग एसबीआई पीओ और क्लर्क वाला भी बैच मिल जाएगा, सारे बैच मिल जाते हैं हालांकि सब्सक्रिप्शन में। बट मैं आपको बता रहा हूं ऑलरेडी अगर पेड क्लास में हो तो ऐसे पढ़ना, सिंपल, और कुछ नहीं करना है, बस ऐसे पढ़ना है। ये मेरा तरीका था आपको बताने का कैसे पढ़ेंगे, मैंने बता दिया। ताकत पूरी लगा दो, किसी भी तरीके का कहीं से भी कमी नहीं रहनी चाहिए। यार मैं ये कर लेता शायद, शायद यार मैं ये कर लेता, शायद मैं ऐस-, शायद मत रहने देना, ताकत पूरी लगा देना। और जब पूरी ताकत लगा दो तो ध्यान से सोचना, क्या मैंने पूरी ताकत लगाई है, क्या सच में मैंने पूरी ताकत लगाई है, सच में मैं पढ़ सकता था एक घंटा और, क्या सच में मैं पढ़ सकता था एक घंटा और, आधा घंटा सच में दे सकता था। अगर दिमाग में आए कि दे तो सकता था लेकिन तूने दिया नहीं, तो मैं बता रहा हूं आप उसके हकदार ही नहीं हो। फिर IBPS clerk mains में आप सिलेक्शन लेने का हकदार नहीं हो। उसमें सिर्फ वही बच्चा हकदार होगा जिसने मेहनत करी है, जिसने हर वो ताकत लगाई है और शीशे में अपने सामने देख रहा है अपनी शक्ल को और कह रहा है क्या तूने मेहनत करी, और जवाब आ रहा है यार मेहनत करी। क्या और मेहनत कर सकता था? और नहीं कर सकता था। ठीक, हकदार है, सिलेक्शन हो जाएगा, उसे कोई नहीं रोक सकता। अपने अंदर इस एटीट्यूड को डेवलप करो, मेहनत कर पाओगे और सिलेक्शन भी ले पाओगे। छियालीस दिन बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी जिंदगी के, आग लगा दो बस, पढ़ाई करो बढ़िया से, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा है तो भैया फॉलो करना सारे के सारे बच्चे, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you.